दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने पेश किया 2022-23 का बजट। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने 2022-23 का बजट पेश कर दिया है, जिसके अंतर्गत एक वर्ष में प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत देश भर में 80 लाख मकान बनाए जाएंगे। बजट भाषण में वित्त मंत्री ने कहा कि पीएम आवास योजना के लिए वित्त वर्ष 2022-23 में अड़तालीस हजार करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे। केंद्र और राज्य सरकारें मिलकर इस योजना को लोगों तक पहुंचाने का काम करेंगी। वित्त मंत्री ने बताया कि पीएम आवास योजना के तहत आवंटन की राशि को बढ़ाया गया है। बजट को लेकर मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा, इसमें राज्यों को कर्ज के बोझ तले दबाने की तैयारी। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा पेश किए गए बजट को झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने निराश करने वाला बताया है। उन्होंने कहा है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बजट के जरिए केवल केंद्र सरकार के मन की बात कही है और इसमें देश के जनमानस की भावनाओं का कोई ख्याल नहीं रखा गया है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा राज्यों को अधिक सहायता राशि देने की घोषणा की सच्चाई ये है कि इससे राज्यों को कर्ज के बोझ तले दबाने की तैयारी है। दोस्तों, धनबाद से बड़ी खबर सामने है। यहाँ कोयले की अवैध खदान में दबने से तेरह लोगों की दर्दनाक मौत। धनबाद के निरसा इलाके में कोयले के अवैध खनन हादसे में तेरह लोगों की दर्दनाक मौत हो गई है। वहीं दर्जनों लोगों के अंदर फंसे होने की आशंका है। मामले की जांच के लिए पुलिस बल मौके पर मौजूद है। निरसा थाना क्षेत्र के गोपीनाथपुर ओसीपी में अवैध कोयला उत्खनन स्थल में चौल धंसने से तेरह मजदूर की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि इस घटना में कई मजदूर गंभीर रूप से घायल भी हो गए हैं। अवैध कोयला उत्खनन स्थल में जेसीबी के जरिए मजदूरों को बाहर निकालने का प्रयास जारी है। हालांकि पानी भरे होने के कारण बचाव एवं राहत कार्य के दौरान कड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है। खबरों को माने तो हर दिन की तरह भारी संख्या में महिला पुरुष कई समेत बच्चे अवैध उत्खनन करने के लिए आउटसोर्सिंग पर गए थे। उसी समय यह भयंकर हादसा हुआ। इस दर्दनाक घटना को लेकर झारखंड के मुख्यमंत्री श्री hemant soren ने ट्वीट करके कहा है कि धनबाद के निरसा में स्थित कोयला खदान से कुछ लोगों के हताहत होने की सूचना मिली है। जिला प्रशासन पूरी मुस्तैदी के साथ बचाव और राहत कार्य में जुटा हुआ है। उन्होंने कहा है कि परमात्मा दिवंगत आत्माओं को शांति प्रदान कर परिवार को दुख की विकट घड़ी सहन करने की शक्ति दे। घायलों को मदद पहुंचाई जा रही है।
दोस्तों, बड़ी खबर है, 25 फरवरी से 25 मार्च तक चलेगा झारखंड विधानसभा का बजट सत्र। झारखंड सरकार ने झारखंड विधानसभा का बजट सत्र शुरू करने का फैसला लिया है। फैसले के अनुसार यह सत्र 25 फरवरी से 25 मार्च तक चलेगा। खबरों को माने तो राज्यपाल को भेजे गए प्रस्ताव में 25 फरवरी से 25 मार्च तक बजट सत्र आहूत करने की सिफारिश और 25 फरवरी को उनसे अभिभाषण के लिए आग्रह किया गया है। उसमें बजट सत्र के पहले दिन 25 फरवरी को राज्यपाल का अभिभाषण होगा। इसके अलावा शोक प्रस्ताव पर चर्चा और सत्र नहीं रहने के दौरान राज्य सरकार द्वारा जारी अध्यादेश की प्रति सदन पटल पर रखी जाएगी। 28 फरवरी को राज्यपाल के अभिभाषण पर चर्चा होगी। उसी दिन तृतीय अनुपूरक बजट भी पेश किया जाएगा। राज्यपाल के अभिभाषण पर वाद विवाद और मतदान भी होगा। दोस्तों, बड़ी खबर है, झारखंड के नक्सल प्रभावित इलाकों में बनेंगी अंठावन सड़कें। केंद्र सरकार ने झारखंड में 261 किलोमीटर की सड़क योजना को सोमवार को मंजूरी दे दी है। ये सड़कें झारखंड के अति नक्सल प्रभावित इलाकों में बनाई जाएंगी। इस सड़क योजना के साथ ही इन इलाकों के लिए 26 पुल योजनाओं की भी स्वीकृति मिली है। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने झारखंड को यह सौगात दी है। इस योजना के तहत झारखंड के नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में अंठावन सड़कें बनेंगी। इन सड़कों की कुल लंबाई 261 किलोमीटर होगी। बताया जा रहा है कि नक्सल प्रभावित गढ़वा जिले के बड़गढ़ और रमकंडा आरसीपीसी एलडब्ल्यूईए से नौ सड़कें बनेंगी। कुल 78 किलोमीटर लंबी इन सड़कों के निर्माण पर लगभग बहत्तर करोड़ की खर्च आएगी। मीडिया की खबरों को माने तो मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने कहा है कि जल्द ही इसके लिए टेंडर निकाले जाएंगे। दोस्तों, बड़ी खबर है, बजट के बीच एलपीजी सिलेंडर के दामों में राहत। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने एक फरवरी को लोकसभा में बजट पेश किया, जहां किसानों और युवाओं पर मौजूदा सरकार मेहरबान होती नजर आई, वहीं राहत की खबर आम जन के लिए आम बजट से पहले भी सामने आई थी। दरअसल बजट से पहले ही सरकारी तेल कंपनियों ने रसोई गैस के दाम में कमी करने का ऐलान किया। इससे आने वाले समय में अब कॉमर्शियल एलपीजी सस्ते होने वाले हैं। सरकारी तेल कंपनियों ने एलपीजी गैस के दाम में कमी करने का ऐलान किया और अब कंपनियों के मुताबिक यह कटौती एक फरवरी 2022 से लागू हो गई है।
दोस्तों, बड़ी खबर है, झारखंड हाईकोर्ट का बड़ा फैसला, निचली अदालतों में अब होगी आमने सामने सुनवाई। झारखंड हाईकोर्ट ने एक बड़ा फैसला लिया है। झारखंड हाईकोर्ट के नए निर्णय के अनुसार हाईकोर्ट में 1 फरवरी 2022 से सभी मामलों की सिर्फ वर्चुअल सुनवाई शुरू कर दी गई है। यही नहीं, कर्मचारियों की उपस्थिति भी शत प्रतिशत सुनिश्चित कर दी गई है। यानी अब हाईकोर्ट में भरपूर संख्या में कर्मचारी मौजूद रहेंगे, किसी को कामकाज में कोई बाधा नहीं आएगी। बता दें कि कोरोना संक्रमण की रफ्तार तेज होने के बाद झारखंड हाईकोर्ट में केवल जरूरी मामलों की ही सुनवाई हो रही थी। यही नहीं, कर्मचारियों को रोस्टर के तहत कार्यालय बुलाया जा रहा था। इसलिए यह पहल की गई थी कि कर्मचारी कोरोना संक्रमण की चपेट में नहीं आए। बहरहाल झारखंड हाईकोर्ट में मंगलवार से चुनिंदा नहीं बल्कि सभी मामलों की वर्चुअल सुनवाई शुरू कर दी गई है। साथ ही झारखंड के सभी जिला अदालतों में अब फिजिकल सुनवाई भी होगी, यानी आमने सामने सुनवाई होगी। मुकदमा लड़ने वाले दोनों पक्षों के लोग और वकील कोर्ट में उपस्थित होकर अपना पक्ष रख सकेंगे। दोस्तों, बड़ी खबर है, अब सीधे किसानों के खाते में भेजी जाएगी एमएसपी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने अपने बजट भाषण में किसानों के लिए बड़ी घोषणा की है। सरकार ने किसान आंदोलन के केंद्र में रही एमएसपी को अब सीधे किसानों के खाते में भेजने का ऐलान किया है। इस सत्र में एक लाख किसानों से 1208 मीट्रिक टन गेहूं और धान खरीदा जाएगा। बजट भाषण में सीतारमन ने कहा कि एमएसपी के जरिए किसानों के खाते में दो दशमलव तीन सात लाख करोड़ रुपए भेजे जाएंगे। साथ ही वित्त मंत्री ने कहा कि कीटनाशक मुक्त खेती को बढ़ाने के लिए प्रयास किया जा रहा है। दोस्तों, बड़ी खबर है, झारखंड में आठवीं से इंटर तक के छात्र 8 फरवरी तक जमा कर सकेंगे फॉर्म। जैक ने कक्षा आठवीं से लेकर इंटरमीडिएट तक के रजिस्ट्रेशन व एग्जाम फॉर्म जमा करने को लेकर एक और मौका छात्रों को दिया है। जैक ने इस संबंध में सोमवार को पत्र जारी कर दिया है। इसके अनुसार कक्षा आठवीं के विद्यार्थी 8 फरवरी तक परीक्षा फॉर्म जमा कर सकते हैं। इतना ही नहीं, वर्ष 2022 की कक्षा नौवीं, ग्यारहवीं, मैट्रिक, इंटरमीडिएट के परीक्षार्थी विलंब शुल्क के साथ 8 फरवरी तक परीक्षा फॉर्म जमा कर सकेंगे। झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी जैक ने कक्षा आठवीं से लेकर इंटरमीडिएट तक के विद्यार्थियों को रजिस्ट्रेशन व एग्जाम फॉर्म जमा करने के लिए एक और अवसर दिया है, ताकि जो विद्यार्थी किसी कारण से अब तक वंचित रह गए हैं वे पंजीयन व परीक्षा फॉर्म जमा कर सकें। जैक द्वारा जारी विज्ञप्ति में कहा गया है कि कक्षा आठवीं के विद्यार्थी 8 फरवरी तक परीक्षा फॉर्म जमा कर सकते हैं।
दोस्तों, बड़ी खबर है, साठ हजार करोड़ की लागत से तीन दशमलव आठ करोड़ घरों में पहुंचेगा पानी। केंद्रीय बजट में जल शक्ति मंत्रालय की जल जीवन मिशन हर घर जल योजना को बड़ा बूस्ट मिला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन वाली हर घर नल से जल योजना को बजट में 2022-23 के लिए साठ हजार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। इससे वित्त वर्ष 2022-23 में तीन दशमलव आठ शून्य करोड़ नए ग्रामीण घरों में नल कनेक्शन देने का लक्ष्य रखा गया है। बजट पर प्रतिक्रिया देते हुए केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में केंद्रीय वित्त मंत्री सीतारमन की तरफ से पेश आत्मनिर्भर भारत का बजट 130 करोड़ भारतीयों को परिवर्तनकारी लाभ देगा। वन नेशन वन रजिस्ट्रेशन के तहत अब जमीन का भी होगा आधार नंबर। देश के नागरिकों के आधार कार्ड की तरह अब जमीनों का भी आधार नंबर जारी किया जाएगा। केंद्र सरकार इसकी तैयारी कर रही है। बताया जा रहा है कि वन नेशन वन रजिस्ट्रेशन यानी एक राष्ट्र एक पंजीकरण कार्यक्रम के तहत केंद्र सरकार जमीनों के लिए विशिष्ट पंजीकरण संख्या जारी करेगी। मंगलवार को संसद में पेश किए गए आम बजट में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने अपने बजट भाषण में कहा कि अब देश की जमीनों का भी डिजिटल रिकॉर्ड तैयार किया जाएगा। आईपी बेस्ड टेक्नोलॉजी की मदद से ऐसा किया जाएगा। निर्मला सीतारमन ने कहा है कि मार्च 2023 तक देश भर में जमीन के रिकॉर्ड के डिजिटाइजेशन का लक्ष्य रखा गया है।